हेलो दोस्तों, welcome to Kabir study point. दोस्तों आज मैं algebra के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रही हूँ। दोस्तों ये क्वेश्चन आपके हर एग्जाम के लिए यूजफुल होंगे, स्पेशली एनटीपीसी ग्रुप डी के लिए दोस्तों, ठीक है। आ, दोस्तों जैसे ऐसे क्वेश्चनों को दोस्तों मैं कैसे पेपर में हम जल्दी करेंगे वो आपको करना बताऊँगी। जैसे किन्हीं दो संख्याओं का योग कितना दिया है दोस्तों, चौदह है। क्या है, किन्हीं दो संख्याओं का योग चौदह है, यदि उनका गुणनफल अड़तालीस है तो इन संख्याओं के वर्गों का योग हमको बताना है दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन अगर हम दोस्तों फार्मूले से करने जाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। अब क्या बोला है, ऐसे हमें दो संख्याएं लेनी है जिनका गुणनफल अड़तालीस हो और योग क्या है, चौदह हो। तो आप ऐसे देख लीजिए, अड़तालीस है तो आप यहाँ पे अड़तालीस लिख लीजिए। अड़तालीस का अगर आप आठ छंग अड़तालीस, ठीक है, अगर आठ का छः से इंटू करेंगे तो अड़तालीस आएगा, और अगर आप इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना देखिए दोस्तों, चौदह आ रहा है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे चौदह आ रहा है, तो ये हमारा सेटिस्फाई हो गया। तो क्या बोला है दोस्तों, तो ये हमारी संख्या ये हो, ए हो गई दोस्तों, ये बी हो गई, तो इनके वर्गों का योग कैसे, आप आठ का स्क्वायर कर लीजिए और फिर क्या है छः का स्क्वायर करके प्लस कर दीजिए दोस्तों, इसमें चौंसठ हो जाएगा, छः छः छत्तीस हो जाएगा। आप इनको प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, नौ एक दस, यहाँ पे दोस्तों सौ हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों ऐसे क्वेश्चनों को आप ऐसे ही करेंगे तभी एग्जाम में आप उसको अटेंड कर पाएंगे, आप फार्मूलेस करने जाएंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब चलिए दोस्तों मैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखती हूँ। जैसे दो संख्याओं का अंतर पाँच है तथा इनका गुणनफल कितना है दोस्तों, छत्तीस है। दो संख्याओं का अंतर पाँच है, ठीक है। जैसे दोस्तों उनका गुणनफल छत्तीस है तो इन संख्याओं के वर्गों का योग क्या होगा। देखिए दोस्तों अंतर कितना है, पाँच है, गुणनफल कितना है, छत्तीस है। अब देखिए जैसे छत्तीस है, छत्तीस का हम क्या फैक्टर करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ चौको छत्तीस। अब देखिए अंतर बोला है क्या है, पाँच है, आप इनको माइनस करिए तो देखिए दोस्तों हम अंतर करने पर माइनस करने पर भी हमारा पाँच आ रहा है, मीन्स हमको ए मिल गया बी मिल गया, हमें दोनों संख्याएं मिल गई। अब इनके वर्गों का योग पूछा है तो कुछ नहीं दोस्तों, आप नौ का स्क्वायर कर लीजिए और यहाँ पे चार का स्क्वायर करना, नौ इक्यासी हो जाएगा, यहाँ पे चार चौको सोलह हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा यहाँ पे सात हो जाएगा, यहाँ पे नौ हो जाएगा दोस्तों, कितना हो जाएगा नाइन्टी सेवन दोस्तों हमारा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। मैं और इसी तरह के और क्वेश्चन दोस्तों आपको करवाती हूँ, ठीक है दोस्तों। आप जहाँ तक कोशिश करिएगा दोस्तों आपको ऐसे क्वेश्चन।